Disclaimer. This channel does not promote any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only.
नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel creative hardware and scientist. तो आप लोगों के लिए नया वीडियो लेके आया हूँ। आज इस प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा, तो वीडियो देख के अभी स्किप मत कीजिए क्योंकि कुछ बता रहा हूँ, जस्ट सुन के जाइएगा। तो दूसरा वीडियो बनाए हैं, बहुत लॉन्ग बन चुका है और छः जी बी का है और लोड शेडिंग था, उसके बाद लोड शेडिंग हो गया था और दिन में लगभग लगभग तीन चार बार लोड शेडिंग हुआ है और लॉन्ग ड्यूरेशन करके। तो वो वीडियो मैं अभी अपलोड नहीं कर पाऊँगा, तो ये छोटा वीडियो मैं अपलोड करूँगा। तो ये जो है नया है और जो टीवी का काम करते हैं, electronics फील्ड में जो भी बंदा है सबके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और बहुत ही सस्ता है, ठीक है। तो ये अभी नया नया मार्केट में आया है, मैं खरीद के रखा था बहुत दिन पहले, दस बारह दिन हो गया, मतलब आ, तीन एम्पेयर का ही है, ठीक है। तो दस बारह दिन पहले मैंने इसको ख़रीदा था, तो मैं सोचा कि इसका वीडियो बना देता हूँ क्योंकि जो पहले हम इसको इस्तेमाल करते थे उसमें खाली इधर का था, मतलब बाय डिफ़ॉल्ट 1.25 था, उसके बाद 1.5 जितना जितना है 1.8, 2.5, 3.3 ये हम वीडियो में भी दिखाए हैं। लेकिन ये जो है थोड़ा सा आगे है, देखिए 1.1 है, 1 वोल्ट है, 0.9 वोल्ट है, देख सकते हैं, ठीक है। GLC 1239 ये जो है नया आया है मार्केट में अभी और बहुत ही चल रहा है और प्राइस भी सेम सेम ही है लगभग लगभग। और डाटा शीट इसका देखिए हर एक में इसमें दिए हैं, तीन एम्पेयर का है ये, देख सकते हैं। इसमें इनपुट वोल्टेज दिए हैं फाइव वोल्ट टू पंद्रह वोल्ट, ठीक है। और इसमें डिफ़ॉल्ट आउटपुट वोल्टेज लिखे हैं one point two five three ampere, जो कि पहले का था वैसे सेम है, ठीक है। Selectable output volt short point है इसमें, ये जो सिलेक्टेबल पॉइंट्स है आप इसको शॉर्ट पैड मतलब शॉर्ट कर सकते हैं, तो जितने में शॉर्ट करेंगे उतना ही आपका आउटपुट मिलेंगे। Output voltage other than selectable point twelve volt output, ठीक है। उसके बाद add ten K resistance and short five volt, three volt, two point five volt. In this case input voltage should be sixteen volt. तो मतलब अगर आप आउटपुट वोल्टेज ट्वेल्व वोल्ट लेना चाहते हैं तो आपको इसमें क्या करना है, ऐड टेन के ऐड करना है, ठीक है। और इसमें देखिए और एक चीज़ दी है, यहाँ पे ऑन ऑफ कंट्रोल दिए हैं। पिन नंबर सिक्स जो है is enable pin active high require three point three volt, ठीक है। तो इससे आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। और इसके बाद देखिए core voltage output short point, यहाँ पे कोर वोल्टेज के लिए आप टीवी वगैरह में जब लगा रहे हैं तो आप यहाँ से बना सकते हैं कोर। अगर कोई भी एक सप्लाई मिसिंग है 1.1 या तभी 0.9 या तभी 1 वोल्ट कुछ भी मिसिंग है तो आप यहाँ से शॉर्ट करके दे सकते हैं टीवी में, बहुत ही फ़ायदेमंद है।
ठीक है। देखिए यहाँ पे कुछ और भी लिखे हैं जो कि आप लोगों को देखने के बाद फ़ायदा मिलेंगे। कोर वोल्टेज यहाँ पे zero point nine for L G main board, one volt for D L P projector, one point one two for Samsung main board, one point one five और one volt for Android main board, ठीक है। और यहाँ पे 2.8 वोल्ट इसमें दिए हैं, अदर देन सिलेक्टेड पॉइंट इसमें सब लिखा हुआ है डिटेल्स, ठीक है। तो इतना जान के कुछ फ़ायदा नहीं है, तो हर एक पैकेट में सेम ही चीज़ है, जस्ट आप लोगों को दिखाने के लिए वीडियो बनाया। वीडियो अच्छा लगा होगा क्योंकि बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है, लेकिन अच्छा नहीं लगा तो लाइक करने की ज़रूरत नहीं है। और आप लोग चाहते हैं तो दूसरा प्रोडक्ट के बारे में जो कि बहुत ही यूज़फुल होता है, जो हम लोग यूज़ करते हैं, हम लोग तो सब कुछ वीडियो नहीं बनाते थे पहले, लेकिन अभी बनेगा। और चैनल के डिस्क्रिप्शन में हमारा जो ब्लॉग चैनल है उसका डिस्क्रिप्शन रहेंगे, तो जाके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि उसमें अगर सब्सक्राइबर थोड़ा थोड़ा करके आएंगे, व्यूज़ वगैरह आना लगेंगे, तो क्या करेंगे हम लोग, पार्ट डे दो तीन चार करके वीडियो डालेंगे। कुछ भी करते रहते हैं हम लोग, जो जो भी करते हैं वो भी वही डालेंगे, सक्सेस नहीं होता है वो भी डालेंगे, क्योंकि जो बंदा काम करते हैं उनके पास तो सब कुछ सक्सेस होता है ऐसा नहीं है, हर कोई बंदा फेलियर होता है कभी कभी। और कुछ टेम्पर्ड काम है उसमें तो मैक्सिमम फेलियरिटी आता है, मतलब दस काम आए तो तीन चार तो ऐसे ही फेल हो जाएंगे। तो सभी कुछ उसमें मिलता है, खाना वाना कुछ भी जो बनता है यहाँ पे सब कुछ उसमें मिलेंगे अपडेट्स, तो उसको जाके सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और उसमें सोशल मीडिया हैंडल का भी डिटेल्स रहेंगे, तो ज़रूर फॉलो वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। और अगर चैनल अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करने के बाद घंटी वगैरह जो है उसको दबा के रखिए, ताकि टाइम पे बजे और आपको जगा दे। So guys thank you very much again and again. जय हिंद, वंदे मातरम, लव यू ऑल।